नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका FriendsAt PREPARATION YouTube channel पर। इस चैनल पर मैं लेके आता हूं रोजाना एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं पढ़ाने वाला हूं आपको करंट अफेयर GeneralStudies से उन सारे क्वेश्चन को जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में। तो वीडियो को आप प्रैक्टिस के रूप में यूज करिए और चेक करिए कि आप कितने क्वेश्चन के आंसर सही कर पा रहे हैं, और वीडियो के एंड में कमेंट करके अपना स्कोर मेंशन करिएगा और बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही किया। साथ ही साथ आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ और वीडियो देखना चाहते हैं, मुझे सोशल मीडिया पर, मीडिया पर फॉलो करना चाहते हो तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। अगर हाँ पहली बार आप वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। तो क्वेश्चन है आपके लिए, with reference to Djibouti code of conduct consider the following statement. इसे डिजिबूटी के लिए या जिबूती एक ही बात है। इस कोड, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है कि इसके कोड ऑफ कंडक्ट से रिलेटेड आपके पास यहाँ पर ये फर्स्ट स्टेटमेंट और ये सेकंड स्टेटमेंट है और आपको बताना है कि भी कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, यानी इन दोनों स्टेटमेंट को ध्यान में रखते हुए आपको आंसर करना है। तो जिबूती कोड ऑफ कंडक्ट किससे रिलेटेड है? तो स्टेटमेंट वन में आपसे बोला जा रहा है it is related to the impression of piracy and armed robbery in the western Indian Ocean, यानी कि हमारी कंट्री का जो इंडियन ओशन है नीचे, ठीक है, उसके जो वेस्टर्न एरिया में वहां जो प्रायसी, पायरेसी जो होती है, यानी कि यूं कहें कि आप डकैती होती है, रॉबरी होती है, उसके बारे में बोला जा रहा है, उससे रिलेटेड है ये Djibouti code of conduct. Statement two में आपसे बोला जा रहा है it was established under the International Marine Organisation, जिसे शॉर्ट में आईएमओ बोला जाता है। यानी कि ये जो कोड ऑफ कंडक्ट स्टैब्लिश्ड किया गया था इसे इंटरनेशनल मरीन ऑर्गेनाइजेशन ने स्टैब्लिश किया गया था, जिसे आप हिंदी में बोल सकते हो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन ने इसको, इस कोड ऑफ कंडक्ट को तैयार किया है। तो ये दो स्टेटमेंट आपके पास हो गए, आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। According to option A first statement correct है, ऑप्शन बी के अकॉर्डिंग सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है और ऑप्शन सी के according both first and second statement correct है। और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है neither one not two, it means ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या है ये आपको बताना है। अच्छा, एक बार आप जैसे ये जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है अगर इसका आप मैप देखें तो जिबूती जो है यहाँ पे इसकी लोकेशन है इस एरिया में, ठीक है, जिबूती की लोकेशन यहाँ पे। तो यहाँ पे एक मीटिंग हेल्ड हुई थी और वहां डिसीजन लिया गया था कि ये जो आप अरेबियन सी एरिया देखते हैं, ठीक है, या फिर मैं कहूँ कि ये जो गल्फ रीजन आप देखते हैं इस वाले रीजन में, यानी कि हमारी कंट्री का जो वेस्टर्न एरिया है, यानी गुजरात कुछ आपको इस एरिया में मिल जाएगा, गुजरात वाला पोर्शन, गुजरात और महाराष्ट्र जो है हमारे इस, इस पर्टिकुलर एरिया में इस है, यानी कि गुजरात और, अ, महाराष्ट्र के जो आप अगर वेस्ट में जाएं तो आपको ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट मिलेगा और अफ्रीका कॉन्टिनेंट के आसपास ये जो रेड जोन आपको दिख रहा है जो रेड कलर में शेडेड है, यहाँ पे पायरेसी वगैरह या डकैती वगैरह बहुत ज्यादा होती है अगर किसी भी सामान को शिप के थ्रू पहुंचाया जाता है। तो ऐसा होता है कि जब कोई आर्म रॉबरी होती है तो उससे रिलेटेड एक कोड ऑफ कंडक्ट तैयार किया गया है ताकि कोई भी शिपयार्ड उधर पहुंचे तो वो सेफली वहां पहुंच सके, इसको ध्यान में रखते हुए। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि गल्फ ऑफ एडन वाला जो एरिया, यानी कि ये पर्टिकुलर एरिया जो रेड मैंने आपको किया हुआ है, ये पूरा एरिया, इस एरिया में ठीक से बिजनेस हो सके, ठीक से शिपयार्ड जा सके, इसके लिए कोड ऑफ कंडक्ट तैयार किया गया है। और इसे तैयार करने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आईएमओ है, यानी कि इंटरनेशनल मरीन ऑर्गेनाइजेशन है। इसने इसे स्टैब्लिश किया है और इसको ध्यान में रखते हुए काम किया है। और इसे जो अडॉप्ट किया गया था 29 जनवरी 2009 में इसे अडॉप्ट किया गया था। यानी कि आप ये बोल सकते हो दोनों स्टेटमेंट, फर्स्ट स्टेटमेंट भी और सेकंड स्टेटमेंट दोनों ही करेक्ट है। इसे दो नामों से जाना जाता है, एक तो ये जिबूती कोड ऑफ कंडक्ट भी बोला जाता है और दूसरा इसे इस नाम से भी बोला जाता है कि भी code of conduct concerning the repression of piracy and arm robbery against the ship in the western Indian Ocean. तो इस दो नाम से इसे पुकारा भी जाता है। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है consider the following following differences between the western and eastern Ghat. यानी कि हमारी कंट्री में जो वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट है उनके बीच में डिफरेंस को ध्यान में रख के आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ये आपके पास फर्स्ट स्टेटमेंट है, ये सेकंड स्टेटमेंट है। तो according to first statement, while the Western Ghat are considered as the biodiversity hotspot, that is not not the case uh, case with the Eastern Ghat. यानी कि वेस्टर्न घाट वाला जो एरिया है उसे तो, यानी कि वेस्टर्न घाट वाले एरिया को तो भाई बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के रूप में कंसीडर किया जाता है, जबकि ईस्टर्न घाट को कंसीडर नहीं किया जाता है। ठीक है, दूसरे में आपसे ये बोला जा रहा है the Eastern Ghat is ancient having Gondwana land reflect forest while the formation of the Western Ghat is recent. यानी कि आप ये बोल सकते हो कि वेस्टर्न घाट अभी बाद में बना है, ठीक है, इसकी जो भी कंस्ट्रक्शन कह लीजिए या इसका स्टेब्लिश जो हुआ है, जो बना है नेचुरल तरीके से, ये बाद में बना था। लेकिन अगर हम बात हम ईस्टर्न घाट की करें तो ये पुराने टाइम से बन के आया है, जब ये गोंडवाना लैंड जो रिफ्लेक्ट हुआ था तब से ये बना हुआ है। यानी कि ओल्डर अगर हम बोले बोले कौन सा घाट ओल्डर है तो ईस्टर्न घाट ओल्डर है, एंशिएंट टाइम से है। तो ये दो स्टेटमेंट आपके पास, अब आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। According to option A first statement correct है। अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट को ध्यान में रखते हुए तो सेकंड ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है और सी ऑप्शन में आपसे बोला जा रहा है दोनों ही स्टेटमेंट, फर्स्ट और सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है neither one nor two, it means ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए।
तो अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे, ये तो इस मैप में आपको बिल्कुल क्लियर दिख जाएगा। अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे तो ये वाला एरिया यानी कि हमारी कंट्री का जो वेस्ट एरिया जिसके अंदर केरला, केरला ठीक है, कर्नाटका, महाराष्ट्र और गुजरात, इसके साथ जो बॉर्डर शेयर करता हुआ अरेबियन सी या वेस्टर्न इंडियन ओशन आप बोले, इस वाले रीजन, रीजन को हम वेस्टर्न घाट बोलते हैं, ठीक है। अगर हम इस रीजन की बात करें जिसमें वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, उसके बाद ये क्या, ये जो एरिया आपका तम-, तमिलनाडु वाला जो एरिया, इस एरिया की अगर हम बात करें ये ईस्टर्न घाट है हमारा, ठीक है। तो ईस्टर्न घाट तो ये वाला एरिया है और वेस्टर्न घाट ये वाला एरिया है। अब आ जाते हैं अपने स्टेटमेंट के ऊपर। तो फर्स्ट स्टेटमेंट में आपसे ये बोला गया था जो वेस्टर्न घाट है यानी कि ये वाला एरिया जो कि मैंने आपको नाम बताया केरला, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा और गुजरात वाला जो एरिया है, इस एरिया को तो भी कंसीडर किया जाता है बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के रूप में, जो कि बात बिल्कुल सही है। यानी कि ये जो स्टेटमेंट आपको दिया है फर्स्ट स्टेटमेंट, ये बिल्कुल करेक्ट है। अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट की, जिसमें आपसे ये बोला गया कि भी कि ईस्टर्न घाट ओल्डर है as compare to western Ghat, और इसका जो फॉर्मेशन हुआ था न्यू गोंडवाना लैंड, जो गोंडवाना लैंड जब तैयार हुआ था, रिफ्लेक्ट हो रहा था, उस टाइम इसकी, आ, ये कह सकते हैं उसकी बनावट या इसका स्ट्रक्चर हुआ था, ये आप ये बोला जा रहा था आपसे सेकंड स्टेटमेंट के अंदर, जबकि ऐसा नहीं है। सेकंड स्टेटमेंट जो आपको ये दिया गया कि भी वेस्टर्न घाट नया है और ईस्टर्न घाट एंशिएंट टाइम से है, नहीं, ये बात गलत है। दोनों ही हॉट्स, दोनों ही घाट, चाहे आप वेस्टर्न घाट की बात कर ले चाहे ईस्टर्न घाट की बात कर ले, दोनों ही काफी पुराने हैं और दोनों का जो एक तरह स्ट्रक्चर आप करें, जो स्ट्रक्चर को अगर ध्यान में रख के अगर आप बात करें तो दोनों ही यूनिक इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि भाई ये पुराना है ये नया है। Formation almost same time period में हुआ था, पर इनकी फीचर की वजह से, इसमें यूनिकनेस की वजह से इसमें कुछ कुछ डिफरेंसेस हैं, बट ये नहीं कह सकते कि ये ओल्डर है ये न्यूअर है। तो सेकंड स्टेटमेंट तो हमारा गलत है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। तो ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है with reference to central drug standard control organisation, जिसे शॉर्ट में हम सी डी एस सी ओ बोल सकते हैं, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। इसके रिगार्डिंग में आपके पास ये फर्स्ट स्टेटमेंट और ये सेकंड स्टेटमेंट है। According to first statement, the approval for the application of vaccine is given by the CDSCO, यानी कि central drug standard control organisation है, ये किसी भी वैक्सीन को अप्रूव करती है कि भी इसे यूज किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, या इसको प्रोड्यूस करना है या नहीं करना है। तो इस तरह के, इस तरह के जो अप्रूवल देती है वो ये इंस्टीट्यूशन देती है, ऐसा आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट में। सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है it can not give emergency authorisation without late phase trial, यानी कि बहुत देर में अगर ट्रायल करोगे तो ये इमरजेंसी कंडीशन में ऑथराइजेशन नहीं देती है ट्रायल करने का, ऐसा सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। तो ये दो स्टेटमेंट हो गए आपके पास, आपको बताना है करेक्ट आंसर क्या है, ठीक है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के अकॉर्डिंग सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन डी सी में आपसे बोला जा रहा है बोथ वन एंड टू दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, और डी में आपसे बोला जा रहा है neither one not two, it means दोनों स्टेटमेंट गलत है। तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए।
और हाँ, अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक जरूर करिए और अपने दोस्तों में शेयर भी करना है आपको इसे, ठीक है। अच्छा, इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए है, यानी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि इसमें ये बोला गया कि हमारी कंट्री में जो भी वैक्सीन, अगर कुछ नई वैक्सीन आती है तो उसके अप्रूव करने का जो काम करती है वो ये इंस्टीट्यूशन करती है, यानी कि central drug standard control organisation जो है, जिसे सी डी एस सी ओ कहते हैं हम, ये इंस्टीट्यूशन है हमारी कंट्री के अंदर जो कि किसी भी ड्रग यानी कि कोई भी दवाई अगर जब बनती है, नई दवाई आती है तो उसे अप्रूव करने का काम करती है। अच्छा, इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है, तो ये हमारी कंट्री के अंदर जो आती है डायरेक्टर ऑफ जनरल जो हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर होते हैं, जैसे आप यूं भी बोल सकते हो कि भी ministry of health and family welfare जो होता है उसके अंदर ये आती है, ठीक है। तो यानी कि आप ये बोल सकते हो फर्स्ट स्टेटमेंट तो हमारा करेक्ट हो गया। अब बात करते हैं सेकंड स्टेटमेंट की। कि सेकंड स्टेटमेंट में आपसे ये बोला गया कि भी इसको इमरजेंसी सिचुएशन में ऑथराइजेशन नहीं देती है, ये आप ये बोल सकते हो जब लेट ट्रायल हो तो नहीं, ये बात बिल्कुल गलत है। और लेट ट्रायल में बल्कि ऐसा होता है कि without late phase, late phase trial, कि कई बार जब इमरजेंसी सिचुएशन होती है तो लेट फेज ट्रायल जो होना होता है उसके बिना भी ये ऑथराइजेशन दे सकती है, इसके बाद ये पावर होती है, ठीक है। तो आप ये बोल सकते हो कि भाई सेकंड स्टेटमेंट तो हमारा गलत हो गया, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल करेक्ट है, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है with reference to serial interval of SARS CoV two, S A R S C O V two, consider the following statement. अभी कोविड नाइनटीन की वजह से हेल्थ रिलेटेड जो टॉपिक है वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और उसी के रिगार्डिंग में ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा रहा है। ये सार्स कोव टू क्या है, इसके रिगार्डिंग में ये फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट है, और आपसे बोला जा रहा है कि भी करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, ये आपको चूज करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट के according it is the duration between the symptom onset of a primary case and symptom onset of secondary case, यानी कि कोई भी, किसी भी बीमारी का अगर कोई सिम्टम आते हैं उसके प्राइमरी स्टेज यानी प्राइमरी केस और सेकेंडरी केस के बीच का जो ड्यूरेशन होता है उसे आप सार्स, सार्स कोव टू बोल सकते हैं। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन ए में ये बोला जा रहा है और ऑप्शन, ऑप्शन नहीं है स्टेटमेंट में। और सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है the serial interval depend on the other epidemiological parameter such as incubation period, यानी कि इसका ये जो कॉब, सार्स कॉव टू, टू की अगर हम बात करें तो इसमें आपसे ये बोला जा रहा है कि सीरियस सीरियल इंटरवल ये डिपेंड करता है कि किसी भी एपिमेडिकल, एपिडेमिकोलॉजिकल यानी कि किसी भी कोई ऐसी बीमारी, कोई महामारी जब फैलती है, ठीक है, पेंडेमिक सिचुएशन होती है, तो उसके जो पैरामीटर होता है जब वो फैलती है यानी कि इन्फेक्श-, इन्फेक्शन जब फैलता है और उसके सिम्टम जब नजर आते हैं उसके बीच का जो पीरियड होता है उसे अब सीरियल इंटरवल उसके ऊपर डिपेंड करती है वो कितना फैलेगी, ये आपसे बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट के अंदर, ठीक है। अब आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट क्या है अगर हम बात करें सार्स कोव टू को ध्यान में रखते हुए। ऑप्शन ए में बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी में बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि बोथ वन टू दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है neither one not two, it means ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या है ये आपको आंसर बताना है।
तो इस क्वेश्चन की अगर हम करेक्ट आंसर की बात करें तो बोथ स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट जो आपको सार्स, सार्स कोव टू के बारे में बोला जा रहा है, दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि आप ये बोल सकते हो सार्स कोव टू का मतलब ये है कि एक टाइम पीरियड होता है between symptom onset on primary case, फिर symptom onset on secondary case, यानी कि कि भी केस आने और उसे फिर उसके बारे में जानकारी लेना कि वो सिम्टम्स को आइडेंटिफिकेशन करने में जो टाइम पीरियड होता है उसे हम बोल सकते हैं सीरियल इंटरवल सार्स कोव टू बोल सकते हैं। ठीक है, यानी जो फर्स्ट स्टेटमेंट आपको बोला गया ये बिल्कुल सही है, करेक्ट है। अभी जो रिसेंटली जो ये अभी जो बीमारी चल रही है अभी कोविड नाइन्टीन, उसको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन आपके लिए रेस किया जा सकता है इस तरह के क्वेश्चन। अच्छा, उसके बाद अगर हम सेकंड स्टेटमेंट की बात करें जिसमें आपसे ये बोला गया कि epi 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 epidemiological period parameter की अगर हम बात करें तो उसमें ये बोला गया कि जो ये सीरियल इंटरवल डिपेंड करता है कि एपिडेमियोलॉजिकल पैरामीटर के ऊपर, यानी कि कोई भी महामारी है उसके फैलने और उसके एक तो आप इन्फेक्शन में आए, इन्फेक्ट हो गए, इन्फेक्ट होने में और उसके सिम्टम्स नजर आने के बीच के जो टाइम पीरियड होता है इसके पीछे डिपेंड करता है वो कितना फैलेगा। ठीक है, ये बात भी आपसे बोली गई जा रही है, ये भी बात बिल्कुल सही है। यानी कि आप ये बोल सकते हैं एक इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है इसके ऊपर टोटली डिपेंड करता है। इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब ये है कि जब तक वो पर्सन जिसको जो भी इन्फेक्ट हुआ है उसके सिम्टम्स पकड़ में नहीं आ जाते हैं कि उसे बीमारी है या नहीं है, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि उस वायरस के आगे ये एक्सपोज हो रहा है या नहीं हो रहा है, उस टाइम पीरियड पे डिपेंड करता है। इसी को serial interval, serial interval SARS CoV two का कंसीडर किया जा रहा है। यानी कि आप ये बोल सकते हो दोनों ही स्टेटमेंट आपके करेक्ट है, तो आंसर सी आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि भी Hispanic Heritage Month has been in the news, it is related to. तो आपको ये बताना है कि ये हिस्पैनिक हेरिटेज मंथ जो सेलिब्रेट हो रहा है ये किस चीज से रिलेटेड है, यानी कि ये किस टॉपिक या किस चीज से रिलेटेड है, आपको ये बताना है। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए, तो चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। According to option A, largest tribal festival of South Asia, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि ये जो है, है हिस्पैनिक हिस्पैनिक हेरिटेज मंथ जो है ये साउथ एशिया के अंदर ये लार्जेस्ट ट्राइबल फेस्टिवल है, ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग। ऑप्शन बी में आपसे बोला जा रहा है honour of American citizen from different origin, यानी कि अलग अलग ओरिजिन से जो अमेरिका अमेरिका जो अमेरिका जो कंट्री बनी है तो वहां लोगों को एक तरह से ऑनर दिया जाता है, एक सम्मान देने के लिए ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है कि four lunar eclipse in the year, जो साल में चार बार जो लूनर इक्लिप्स होते हैं उसको बोला जाता है कि भी हिस्पैनिक हेरिटेज मंथ। और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि wheat harvest festival in Asian country, Asian country जो कि दस टेन कंट्री का जो ग्रुप है उसके अंदर एक वीट का यानी कि गेहूं से रिलेटेड एक फेस्टिवल है, ये आपसे बोला जा रहा है ऑप्शन डी के अंदर। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करके बताना है।
तो इस क्वेश्चन के अगर हम करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका ऑप्शन बी है। बी का मतलब ये है कि अमेरिका, अमेरिकन सिटीजन जो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट ओरिजिन से जो आकर के इस कंट्री में रहते हैं, उसको रिस्पेक्ट करने के लिए, ऑनर देने के लिए भी एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जा रहा है जिसका नाम है हिस्पैनिक हेरिटेज मंथ, जो कि 15 सितंबर से स्टार्ट होकर के 15 अक्टूबर तक हर साल सेलिब्रेट होता है। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि जो अमेरिकन, अमेरिका जो फॉर्मेशन हुआ है, तो जिसमें लैटिन अमेरिकन कॉन्टिनेंट से जितनी भी कंट्री है, ब्राजील हो गया, मैक्सिको हो गया, और जितनी भी सारी कंट्री है, ठीक है, उस कंट्री से अमेरिका के अंदर जितने भी लोग रहते हैं उनको एक रिस्पेक्ट देने के लिए, एक तरह से ऑनर करने के लिए एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है जिसका नाम है हिस्पैनिक हेरिटेज मंथ। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि जब, जब अमेरिका जब आज़ाद हुआ था, ठीक है, जब अमेरिका आज़ाद हुआ था, स्पेन से जब आज़ाद हुआ था, तो वहाँ पे जो लार्जेस्ट, लार्जेस्ट जो माइनॉरिटी वहाँ पे ग्रुप जो रहती थी, ये माना जा रहा है कि हिस्पैनिक अमेरिकन्स रहते थे। और ये जो लोग हैं ये ऐसा कंसीडर किया जाता है ये मैक्सिकन ओरिजिन के, यानी मैक्सिकन, मैक्सिको से आए थे। इसके अलावा मैक्सिका के अलावा जो नीचे लैटिन अमेरिकन कंट्री जितनी भी है, जिसमें कोस्टारिका हो गया, एल सल्वाडोर हो गया, गुआटेमाला हो गया, ठीक है, ये सारी जो कंट्री, यहाँ से जो लोग आए थे, इनको एक तरह से रिस्पेक्ट देने के लिए, ऑनर देने के लिए भी ये फेस्टिवल एक तरह से सेलिब्रेट किया जाता है। एक पूरा मंथ डेडिकेटेड होता है इनके लिए। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, आज आपके लिए क्वेश्चन ये रहेगा कि आपको ये बताना है कि लैटिन अमेरिकन कॉन्टिनेंट के अंदर, ठीक है, लैटिन अमेरिकन बोल लीजिए या साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट बोल लीजिए, बात एक ही है, ठीक है। इस कॉन्टिनेंट के अंदर जितनी भी कंट्री है, सारी कंट्री के लिस्ट बना के आपको नाम बताना है कि कौन कौन सी कंट्री है और उन सबकी कैपिटल कितनी है, ठीक है। थोड़ा सा पाँच दस मिनट लगेगा आपको, थोड़ा सर्च कर लीजिए, पाँच दस मिनट आप दीजिए और एक बार मैप भी देख लीजिए कि लैटिन अमेरिका का मैप पूरा आज निहार लीजिए, बड़ी कंट्री कौन सी, छोटी कंट्री कौन सी है, ठीक है। और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो है, कहने का मतलब है आज आपको ज्योग्राफी का ये जो पोर्शन है लैटिन अमेरिकन कॉन्टिनेंट जो है, यानी साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो है, इसको देखना है और सारी कंट्री के नाम और इसका कैपिटल आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना है। आ, अपने स्कोर कमेंट करिएगा और जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका भी आंसर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक करिए अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो, और अपने फ्रेंड में से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। पहली बार देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन और प्रेस कर दीजिए, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही है।